एकदम नरम सॉफ्ट स्पंजी आज बना रही हूँ ये चटपटा तीखा एकदम बहुत ही मसालेदार दही बड़े। ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही इजीली हम इसे घर पर ही बनाएंगे। और ये मैं आपको साथ आपके साथ कुछ टिप्स शेयर करूँगी जिससे आपके दही बड़े बहुत ही अच्छे बनेंगे और हमेशा ही अच्छे बनेंगे। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। दही बड़े बनाने के लिए मैंने लिए हैं उड़द की दाल। ये उड़द की दाल मैंने बिना छिलके वाली ली है, इसे मैंने रात भर भिगो के रखा था चार से पाँच पानी से धोने के बाद। अब ये देखिए पूरी तरह से भी सोक हो चुका है, मैंने इसका पानी निकाल लिया है। ये देखिए पूरी तरह से ये फूल चुका है। अब इसे हमें मिक्सी जार में पीस लेना है। तो मिक्सी जार में इसे डाल लेते हैं। मैं इसमें डाल रही हूँ आधा ग्लास पानी और इसे अच्छे से फाइन पेस्ट होने तक हम इसे बहुत अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए मैंने इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। हमें पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, थोड़ा थिक रहना चाहिए ये। ये देखिए इस तरह से थिक कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए इसकी। अब मैं इसे एक अलग बर्तन में शिफ्ट कर लेती हूँ और इसे अच्छी तरह से फेंटिए, बहुत फेंटना है इसको। जितना आप इसे अच्छी तरह से फेंटेंगे ये इतना ही फ्लफ़ी होगा और जिससे कि हमारे बड़े जो हैं बहुत अच्छे बनेंगे, बहुत स्पॉन्जी बनेगा और फूला फूला बनेगा। तो इसे अच्छी तरह से आप फेंटिए। ये देखिए इस तरह से आपको चेक करना है पानी में डालकर जब तक कि ये जो है हमारा बैटर जो इस पर तैरने ना लग जाए। ये देखिए बड़े की बैटर जो है अब पूरी तरीके से तैयार है। ये देखिए इसे आप इस तरह से चेक कर लीजिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच अदरक का पेस्ट और एक चम्मच मैं डाल रही हूँ लहसुन का पेस्ट। इसके बाद मैं एक चम्मच डाल रही हूँ नमक, एक चम्मच डाल रही हूँ मैं बारीक कटी हुई हरी मिर्च। ये आप ज़रूर डालें अदरक लहसुन और हरी मिर्च, इससे इसका फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए अब मैंने एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल गरम कर लिया है। इसे बहुत अच्छी तरह से गरम कर लीजिए पहले, फिर इसका टेम्परेचर डाउन होने दीजिए। उसके बाद हमें इस तरह से छोटे छोटे से बड़े बनाकर इसमें डाल देना है। ये देखिए एक एक करके आप डालते जाइए इसमें इस तरह से। गैस की फ्लेम को स्लो रखिए। इस तरह से हमें सारे बड़े डाल देने हैं इसमें। इस तरह से बड़े जो हैं काफ़ी फूले फूले और काफ़ी स्पंजी बनेंगे। तो आप गैस की फ्लेम को स्लो रखिए जिससे कि अंदर से कच्चा ना रहे। अब इसे अलट पलट के सेक लेना है। ये देखिए इसका कलर चेंज होने तक हमें फ्राई करना है। ये देखिए कितना फूला फूला बन रहा है ये।
बड़े जो हैं रेडी हो गए हैं, अब इसे निकाल लेते हैं हम। देखिए कितना फूला फूला और कितना स्पंजी बड़े बड़े बने हैं। अब एक बर्तन में हमें लेना है गर्म पानी। बॉल में मैंने गर्म पानी ले लिया है और इसमें सारे बड़े डाल देने हैं। अब बड़े का थोड़ा सा टेम्परेचर डाउन होने के बाद डालिए। इस तरह से सभी बड़े इसमें डाल दीजिए, अच्छी तरह से भिगो दीजिए। अब इसे एक बर्तन से ढक लीजिए और इस पर कोई भी एक वज़नदार सामान डाल दीजिए इस पर। अब एक मिक्सी जार लेना है, इसमें मैं डाल रही हूँ फ्रेश धनिया एक मुट्ठी, पाँच से छः डाल रही हूँ मैं लहसुन की कलियाँ, तीन हरी मिर्च, एक टेबल स्पून मैं ले रही हूँ काला नमक और थोड़ा सा ले रही हूँ सफ़ेद नमक। उसके बाद डालना है एक टीस्पून जीरा और एक पिंच हींग। हींग से फ्लेवर जो है बहुत अच्छा आएगा और काला नमक भी इसमें चटनी में बहुत अच्छा फ्लेवर लाता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। अब इसका पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए चटनी जो है मैंने पीस लिया है। बड़े भी जो है अच्छी तरह से फूल चुके हैं। अब इसे हमें इस तरह से दबाते हुए इसका पानी निकाल लेना है। ये देखिए इस तरह से दबाते हुए इसका पानी निकाल लेना है। बड़े जो है काफ़ी स्पंजी और जालीदार बने हैं। ये देखिए मैंने सारे सभी का पानी निकाल लिया है। अब एक कटोरी मैंने लिया है फ्रेश दही, तकरीबन 200 ग्राम। इसे अच्छी तरह से फेंटिए, बहुत अच्छे से क्रीमी टेक्सचर तक। इसके बाद मैं डाल रही हूँ दो चम्मच चीनी, आधा चम्मच मैं डाल रही हूँ इसमें नमक और इसे अच्छी तरह से फेंटना है। इस तरह से मिक्स कर लीजिए इसे। दही की कंसिस्टेंसी इतनी ही रखनी है, ये देखिए इससे ज़्यादा पतला नहीं करना है हमें। अब बड़े को एक प्लेट में निकाल लीजिए और इस पर डालिए पहले दही। इस तरह से सभी पे दही डाल लेना है। इसके बाद मैं इस पर डाल रही हूँ मीठी चटनी। ये देखिए इस तरह से सभी पर डालना है। इसके बाद मैं डाल रही हूँ हरी चटनी जो हमने अभी बनाया था। अब मैं डाल रही हूँ इस पर भुना भुना हुआ जीरा। जीरा से जो है काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा, बहुत चटपटा लगेगा ये, तो आप जीरा ज़रूर डालें भुना हुआ। इसके बाद मैं डाल रही हूँ चाट मसाला एक चम्मच। फिर डाल रही हूँ मैं एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। अब मैं डाल रही हूँ इस पर एक टीस्पून काला नमक। काला नमक से जो है फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर डालें। तो इससे हमारा दही बड़े जो है बहुत चटपटा बनेगा और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप इस तरह से इसे एक बार ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। अगर चैनल पर नए हो इसी तरह के और भी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।